नरेंदर मोधी वाहियात बाते ना करें ये बात बिकानेर में बीजेपी अल्प संक्यक मोर्चत जिला अध्यक्ष उस्मान गनी ने कही है इसलिए मोधी जी ने इन्हें पार्टी से बाहर निकाल दिया है वो भी पुरे 6 साल के लिए जन्तर विपक्ष के लोगों का मानना है कि मोधी जी मुसल्मान और मंगल सुतर बयानों से देश में नफरत फैला रहे है प्रधान मंतरी के बयानों से जो मुसल्मानों के बारे में है उन बयानों से उन ही के पार्टी के नेता नाराज है बीजेपी मंतरी उस्मान गणी ने कहा यह भारत्य जन्ता पार्टी नरिंद्र मुदी की अकेले की ही पार्टी नहीं है बीजेपी से सैकडो मुसलमान जुड़े हुए है बीजेपी नेता उस्मान गणी का कहना है कि जग चुनाओं के दौरान हम वोट मांगने जाते है तो मुसल्वान हमसे पुछते है कि ये क्या है प्रदान मंतरी हमारे बारे में क्या-क्या बाते कर रहे है उस वक्त बीजेपी के नेताओं को शर्म आती है बीजेपी नेता ने कहा मैं मोदी जी को मेल करने वाला हूँ कि वो इस तरह की वहियात बाते ना करे बले ही वो देश के प्रदान मंतरी है मोदी जी के बयान बाजी और जुमले बाजी से ऐसा लग रहा है कि उनकी खुद की पाटी के नेता ही उनसे परिशान है प्रदान मंतरी कहते रहते हैं कि सबका साथ सबका विकास ये सही है क्या मोदी जी देश में हर धर्म का साथ दे रहे है क्या भारत का विकास हो रहा है सारे विपक्ष के नेता और जंता का यही सवाल है